हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज फिर से हम आपके लिए एक बहुत बड़ी और बहुत ही अच्छी नोटिफिकेशन लेके आ रहे हैं और ये निकल के आ रही है HAL Hindustan aeronautical limited की तरफ से। बेसिकली एक पीएसयू है, बहुत बड़ी और बहुत ही अच्छी पीएसयू है। वहां पे एक साल की APPRENTICESHIP निकल के आ रही है। हर एक ब्रांच सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल यहाँ पे एलिजिबल है। एक नहीं दो लोकेशनों से APPRENTICESHIP निकल के आ रही है। दोनों के ही बारे में डिटेल में बात कर लेंगे। सबसे अच्छी बात है कोई एग्जाम कोई फीस नहीं है, डायरेक्ट सिलेक्शन हो रहा है। ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हर चीज़ के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसका फॉर्म भरने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, मैं आपको हर चीज़ डिटेल में समझाऊंगा, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है A D Singh and I welcome you all on my channel civil engineering destination and ISO certified channel. For regular job updates आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी फॉलो कर सकते हैं। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, आज मैंने आपके लिए एक नई वीडियो बना के डाली है जो हमारा सेकंड चैनल है। बेसिकली एक CERTIFICATE प्रोग्राम है, वन डे प्रोग्राम है, फ्री CERTIFICATE प्रोग्राम है डीप फाउंडेशन पे। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके इसे देख सकते हैं, कोई रुपया पैसा इसका नहीं लग रहा है, हर चीज़ फ्री में है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थोड़ी सी बात बात कर लेते हैं recruitment के बारे में। तो ऐसे तो बेसिकली दो recruitment हैं, जो पहली है दोनों के ही बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। दो लोकेशनों से आज हमारे पास recruitment निकल के आ रही है, दोनों ही HAL की तरफ से हैं, ठीक है। आप देख सकते हो दोनों का ही नोटिफिकेशन है, दोनों के ही प्रॉपर डिस्कस करने वाले हैं। पहली जो इसकी जॉब लोकेशन है ये बेसिकली रहने वाली है KORWA AMETHI. ये बेसिकली LUCKNOW के पास है, LUCKNOW यानी कि उत्तर प्रदेश, यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है। नंबर ऑफ पोस्टों की भी बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप तैयारी कर रहे हैं गेट या फिर ईएस की, तो अनअकैडमी की तरफ से आपके लिए अनअकैडमी कॉम्बैट करवाई जा रही है, जो कि seventh of seventh of March 2021 को शेड्यूल्ड है, जहां पे आपके पास मौका है कि आप 1.8 करोड़ की स्कॉलरशिप जीत पाएं। और यहां पे इनरोल करने के लिए आपको अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर लेना है, हमारा कोड CD 140 use करना है। यहाँ ये यहाँ पे आ, आपको बेसिकली 65 मिनट्स में क्वेश्चन करने होंगे, चैलेंजिंग क्वेश्चन करने होंगे, ऑल ओवर इंडिया ये चलेगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको उसका एक प्रॉपर डिटेल्ड वीडियो सोल्यूशन भी मिल जाएगा। हर एक ब्रांच वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मौका काफ़ी अच्छा है, कोई रुपया पैसा नहीं लग रहा है, हर किसी को अप्लाई करना चाहिए। मुझे मैक्सिमम कुछ नहीं कुछ नहीं तो 100 बच्चे चाहिए हमारे चैनल से जो कि यहाँ पे जाते हैं, आप ही के भले के लिए बोल रहा हूँ। और इसी के अलावा अनअकैडमी की फ्री स्पेशल क्लासेस भी चल रही हैं अगर आप SSC JE या RVUNL की की तैयारी कर रहे हैं। बेसिकली ये भी रेगुलर चली रही हैं। ये कुछ इनके टीचर्स हैं जो आप अब जिनके बारे में देख सकते हो, पढ़ सकते हो। इसके लिए भी आपको अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर लेना और हमारा कोड 140 CED 140 use करना है। इसकी हर एक डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, कोई भी रुपया पैसा नहीं लग रहा है। जो फ्री की है उसको I think हर किसी को यहाँ पे ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बात कर लेते हैं दोनों ही recruitment के बारे में। तो जैसे मैंने बताया था कि पहले recruitment आ रही है यूपी में से, ठीक है, AMETHI यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है KORWA में।
थोड़ी सी अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा अप्रेंटिस की ही वैकेंसी निकल के आ रही है, यानी कि टेक्निकल अप्रेंटिस की ही वैकेंसी निकल के आ रही है। हर एक branch civil, mechanical, electrical, CS वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशंस में आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, तब आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। फाइनल ईयर यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। नंबर ऑफ सीटें कितनी है वो भी यहाँ पे साफ साफ हमें नहीं बताई गई है। आपको स्टाइफन पर मंथ कितनी मिलेगी वो भी इस नोटिफिकेशन में क्लियर नहीं है, बट जो नॉर्मल चल रही है आठ हज़ार, साढ़े आठ हज़ार उतनी ही लमसम होने वाली है। बाकी जितनी भी होगी आपको पता चल जाएगा। थोड़ी सी अगर यहाँ पे हम और बात कर लेते हैं तो एज लिमिट 26 ईयर्स रखी गई है एज ऑन 15/3/2021, ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, ठीक है। और अगर थोड़ी सी हम इसकी और अगर बात कर लेते हैं तो आम, इसको भरने का तरीका, इसको जो भरने का तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। मैं भी आपको वो समझा दूंगा कि वो बेसिकली क्या है तरीका, ठीक है। तो उससे पहले थोड़ी सी अगर हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि थोड़ी और जानकारियों के बारे में, तो इसकी लास्ट डेट 15/3/2021 रखी गई है। उससे पहले यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। पहले भी अप्रेंटिस कर चुके हो तो यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं तो डायरेक्ट आपके डिप्लोमा में जितने परसेंटेज आए हैं उसी पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। कोई एग्जाम, कोई भी फीस यहाँ पे नहीं रखी गई है। और अगेन स्टाइफन कितनी मिलेगी ये चीज़ अभी क्लियर नहीं है। पहले भी APPRENTICESHIP कर चुके हो तो फिर से नहीं कर पाओगे। और यहाँ पे आपका जो बेसिकली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो 16/4/2021 से लेके 30/4/2021 तक चलने वाला है। तो इसके बीच में यहाँ पे आपकी, इसके बाद आपका, आपकी डीवी हो जाएगी, फिर आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। तो हर चीज़ काफ़ी ही जल्दी हो रही है, तो जो जो लोग चाहे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट 15 मार्च 2021 है। ये तो हो गई फॉर्म, फॉर्म की बात। थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि अब, अब इसका, इस फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है। तो इसको अप्लाई करने के लिए इसका जो बेसिकली फॉर्म है वो एक्सेल फॉर्मेट में है और ये वो एक्सेल फॉर्मेट है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। ये इसका लिंक मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पे जाके आपको अपना नाम भर लेना है, एनरोलमेंट नंबर जो आपके नैट्स की जो नंबर है, ठीक है, वो यहाँ पे आपको भर देना है, अपना नाम भर देना है, फादर्स नेम, हर एक पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पे भर देनी है और आपको ये इसको इसी एक्सेल फॉर्मेट में भेजना है, इसका फॉर्मेट चेंज नहीं करना है, एक्सेल फॉर्मेट में भेजना है, ठीक है। थोड़ी सी अगर हम यहाँ पे इसकी और बात कर लेते हैं तो जैसे मैंने आपसे कहा जो आपका नाम रहेगा वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा। मैं आपको समझा देता हूँ अच्छे से। जो ये आपका फॉर्म है, जब आप इसको जाके यहाँ से सेव करते हो, देखो सेव ऐसे होता है, यहाँ पे आपको जाके फाइल में जाना है, फाइल में जाके इसको सेव एस में यहाँ पे कर देना है। जब आप इसको सेव एस में जाके करते हो तो जिस भी फोल्डर में, तो उस फोल्डर में आपको जाके आप यहाँ जो इसका नाम है वो जो आपका 16 डिजिट का जो नंबर है वो आपको यहाँ पे भरना है, वही इस फाइल का नाम रहने वाला है, ठीक है। हमें ये चीज़ बता दी गई है और इसी के साथ साथ आपको बेसिकली अपना उसमें नाम भी लिखना है, यानी कि फॉर एग्जांपल आपका जो भी नंबर है, जैसे कि 1 2 3 4 कुछ भी होता है, वो आपको लिख देना है, ठीक है। एन यू पी जी करके कुछ होता है मेरे ख्याल से, वो आपको यहाँ पे कर देना है और उसके आगे अपना नाम लिख देना है, जो भी आपका नाम है। फॉर एग्जाम्पल मेरा नाम ए डी सिंह है तो मैं अपना ए डी सिंह नाम ऐसे लिख दूंगा और मुझे यही बेसिकली इसको सेव कर लेना है, इसी नाम से सेव करना है। जो इस फाइल का टाइटल रहेगा, जो इस फाइल का नाम रहेगा, वो मेरा नंबर और मेरा नैट्स का रजिस्ट्रेशन नंबर ही जाना है। तो इसको आपको इस फाइल में, इस फॉर्मेट में सेव करना है और इस फॉर्मेट में सेव करने के बाद आपको इसको इस ईमेल आईडी पे भेज देना है। ये ईमेल आईडी आपके सामने है, T T I at dot Korwa at the rate H A L India dot co dot in, आपको इस मेल आईडी पे भेज देना है। इसके साथ साथ आपको अपने कोई भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे नहीं लगाने हैं, बस आपको ऐसा बस सिंपली ये फॉर्म भर के भेज देना है इस मेल आईडी पे। इसी के साथ साथ अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट होते हो तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। इसका जो सब्जेक्ट रहेगा वो बेसिकली आपकी यहाँ पे basically the subject of the email is the registration number, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है 16 डिजिट का, बस वही यहाँ पे आपका मेल का सब्जेक्ट रहने वाला है। और यहाँ पे बस आपको आ, ऐसा फॉर्म में लिख के बस इसको ऐसा सिंपली सेंड कर देना है। इसका यही प्रोसीजर है अप्लाई करने का, ठीक है। इसके अलावा कुछ और मत कर लीजिए, इसके अलावा आप अगर कुछ भी और करते हो तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ये बात हमें साफ साफ बता दी गई है। बाकी इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए इसका लिंक आपको डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप वहां जाके इसे पढ़ सकते हैं और पता कर सकते हैं। ये तो हो गई हमारी पहली वैकेंसी HAL की तरफ से। दूसरी पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। जो हमारी दूसरी वैकेंसी है वो भी HAL की तरफ से आ रही है और ये बेसिकली आ रही है बैंगलोर कर्नाटका की तरफ से। इसमें भी हर चीज़ सेम है, बीटेक, बीटेक नहीं, इसमें अगर सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स हर एक ब्रांच वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्टें क्लियर नहीं है। इसी के साथ साथ ये भी डिप्लोमा अप्रेंटिस रहने वाली है। इसकी एक सिंपल सी कंडीशन है, इसकी कंडीशन एक है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कर्नाटका वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आपके पास कर्नाटका का डोमिसाइल है, बस आप तभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट दस तीन दो हज़ार इक्कीस रखी गई है और यहाँ पे भी आपका सिलेक्शन प्रोसीजर डायरेक्ट आपकी मेरिट पे ही होने वाला है। और यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको कर्नाटका के एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है, अनिवार्य है। इसी के साथ साथ यहाँ पे अप्लाई करने के लिए ये इसका एक ऑफलाइन फॉर्म है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। ये भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आपको ये प्रॉपर भरना है। इसमें अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं और इसे और इसे बाय पोस्ट भेज देना है इसी एड्रेस पे, ठीक है। तो कर्नाटका वाले चाहे तो यहाँ अप्लाई कर सकते हैं और जो यूपी वाले हैं वो चाहे तो बेसिकली यहाँ जो हमारी दूसरी पोस्ट है वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बाकी काफ़ी अच्छा मौका है, हर चीज़ मैंने आपको डिटेल में समझा दी है। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो मुझे मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए अभी के लिए इतना ही। So thank you and God bless.